तो फ्रेंड्स देखिए, ये नाश्ता जितना दिखने में अच्छा लग रहा है ना, उतना ये खाने में भी वैसा ही टेस्टी है। तो बच्चे अगर इसे एक बार देख लेंगे या खा लेंगे ना, तो वीक में आपसे पाँच छः दिन तो यही बनवाएंगे। इतना टेस्टी ये नाश्ता बनता है और बाहर से कुछ भी नहीं लाना है आपको, घर में ही बन जाए घर के सामान से। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फुल वीडियो देखिएगा, पूरा वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए हैं दो बॉईल आलू और इन्हें मैंने मैश करके ले लिया है, पहले से मैश करके रखा है मैंने और इसे मैं चम्मच से फैला रही हूँ। अभी इसमें हम थोड़े से मसाले और जो भी हमें वेजिटेबल्स डालना है वो डालेंगे। तो मैंने ग्रीन प्याज के पत्ते ले लिए हैं और ये थोड़ी सी शिमला मिर्च है, दोनों को मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी पत्ता गोभी डाल रही हूँ, एक चम्मच चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा चाट मसाला है और ये हरी मिर्ची का पेस्ट है। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा कम डालिएगा, या स्किप कर सकते हैं। और ये इसमें नमक डाल रही हूँ थोड़ा सा मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे सब मसाले को, पूरे मसाले को। आलू बिल्कुल भी गीले नहीं रहने चाहिए, एकदम सूखे, बहुत ठंडे करने के बाद ही आलू आप यूज़ कीजिएगा। अब ये मसाला मैंने मिक्स कर दिया है अच्छे से। अब इसकी मैं छोटी छोटी टिक्की बनाऊंगी। तो पतली पतली टिक्की बना रही हूँ मैं, ज़्यादा जाड़ी इसकी टिक्की नहीं बना रही हूँ क्योंकि मुझे दो दो टिक्की एक इसके लिए चाहिए, तो दस टिक्की बनानी है मुझे इतने से मसाले की। तो ये मैंने बना ली, नौ ही बनी है इसकी और मैं इसे साइड में रखूँगी। अभी एक छोटी कटोरी ले ली, उसमें मैं एक चम्मच मेयोनीज़ डाल रही हूँ, एक और थोड़ा सा मैं इसमें रेड चिली सॉस डाल रही हूँ। तो ये ज़्यादा स्पाइसी बन जाएगा, तो आपसे फिर से मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ये आप आपके मनपसंद जिस हिसाब से आपको तीखा चाहिए उसे वैसा ही बनाइएगा। और एक चम्मच मैंने इसमें ओरिगेनो डाल दिया है, एक चम्मच टोमेटो केचप डाल दिया है और इसे हम मिक्स कर देंगे तो एक सॉस बन जाएगा। और इसे भी मैं साइड में रख दूंगी। तो ये हमारा सॉस बन के रेडी है। अभी मैं एक बाउल ले लिया है बड़ा, उसमें मैंने एक कटोरी सूजी डाल दिया है, बारीक वाली सूजी है, और दही था उसमें थोड़ा पानी डाल के उसे पतला कर लिया है, थोड़ा सा मैंने नमक डाला है। इसे मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के मैं इसे एक हम इडली या डोसे का बैटर बनाते हैं ना, वैसा इसका बना लेना है। तो ये देखिए बन गया। अब इसे भी मैं साइड में रख दूंगी और दूसरा बाउल लूँगी, उसमें मैं एक कटोरी बेसन ले रही हूँ। जितना मैंने सूजी लिया है उतना ही मैं बेसन भी ले रही हूँ इसमें। और इसमें मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी, स्वाद के अकॉर्डिंग। और वैसे ही मैं इसमें दही डाल रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये भी थोड़ा गाढ़ा है तो इसमें भी मैं थोड़ा सा पानी डाल के ही इसे पतला करूँगी, मिक्स करूँगी, ज़्यादा दही यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं। तो इसे भी मिक्स करके ये हमारा बैटर रेडी हो गया है। अब इसे हम साइड में रखेंगे।
और मैंने ये कटोरियाँ ले ली है पाँच, तो इनमें मैं थोड़ा सा तेल लगा के और ऊपर तक मैं इन्हें तेल से ग्रीस कर दूँगी, क्योंकि हम जो नाश्ता बना रहे हैं ये कटोरियों में ही बनाना है। तो मैंने सब में इनमें तेल लगा दिया है, इन्हें रखूँगी मैं साइड में अभी। और अब मैं ले रही हूँ ये सूजी वाला बैटर, इसमें मैं डालूँगी इनो थोड़ा सा। तो मैं पहले इसमें हरे हरा धनिया डाल रही हूँ कट करके थोड़ा सा, ये ऑप्शनल है। तो और ये मैंने इनो का शेसे ले लिया है, तो इसे मैंने कट किया है। आधा मैं इसमें डालूँगी सूजी वाले बैटर में, आधा रख दूँगी जो बेसन में मुझे डालना है। थोड़ा सा मैंने इसके इनो के ऊपर पानी डाल दिया है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो ये फ्लफ़ी हो गया है। अभी एक एक चम्मच जो मैंने बड़ी चम्मच ली है, एक एक चम्मच में हर एक कटोरी में डाल के और ये पूरा बैटर मैं इनमें डाल दूँगी। अभी एक एक टिक्की मैं उठाऊँगी, आप चाहें तो हाथ में टिक्की लेके भी वो जो हमने सॉस बनाया वो लगा सकते हैं। मैंने इसके ऊपर रख के और फिर ये सॉस लगा रही हूँ बनाया जो मेयोनीज़ वगैरह का। और इसके ऊपर वापस मैं एक एक टिक्की रखूँगी। ये देखिए ऐसे रख दूँगी इन्हें, सबके ऊपर मैंने ऐसे ही लगा दिया है। अभी ये बेसन वाला बैटर है, इसको मैंने ले लिया है। इसमें जो आधा इनो जो रखा था वो ले लिया, उससे मैंने हाथ से ही थोड़ा दो तीन बूंद पानी डाल के उसे एक्टिवेट किया और ये भी देखिए अच्छे से फ्लफी हो गया है। और मैं इनके ऊपर ये डाल रही हूँ, जो लास्ट वाला है, ये जो फर्स्ट वाला है इसमें डाल रही हूँ। इसमें मैंने टिक्की दूसरी नहीं डाल सकी क्योंकि नौ ही टिक्की बनी है। इनके ऊपर वापस मैं हरा धनिया थोड़ा सा स्प्रिंकल कर रही हूँ और एक बड़ी थाली में मैंने ये सब कटोरियाँ रख ली है। पहले से कढ़ाई मैंने रख दी है गैस के ऊपर और उसमें मैंने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था। ये थाली मैंने इसमें रख दी कटोरी वाली और इसे मैं ढक के आठ से दस मिनट तक अच्छे से ये होने दूँगी, स्टीम होने दूँगी। तो ये आठ मिनट बाद मैं इन्हें निकाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये बहुत जल्दी बन जाते हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लेते और घर के ही सामान से बनता है ये हमारा नाश्ता और बच्चों का बहुत फेवरेट नाश्ता बन जाएगा। तो अभी मैं इसे निकाल रही हूँ, लेकिन एकदम ठंडा होने के बाद इसे निकालना है तो मैं हाथ से इसकी कोरें दूर कर दूँगी, इसे इन्हें दूर कर दूँगी। और ये ठंडे हो चुके हैं तो मैं इन्हें निकाल लूँगी। ये वाली कटोरी मेरे हाथ से गिर गई थी तो थोड़ा ये बिखर गया, इसे मैं यूज़ नहीं करूँगी इसमें। और अभी मैं इसे ऐसे निकाल लूँगी थाली में, थोड़ा सा हाथ से टैप टैप करेंगे तो भी ये निकल जाएंगे, बहुत इजीली निकल जाते हैं ये। और ये हमारे बर्गर बन के रेडी है, देसी बर्गर बोल बोलूँगी, आप क्या बोलना चाहेंगे नाम ज़रूर दीजिएगा इन्हें। और ये देखिए एकदम फ्लफी बने हैं, एकदम स्पॉन्जी बने हैं ये। अभी मैं एक एक कट करके आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए इनमें मसाला, आलू का जो मसाला और जो हमने सॉस लगाया था वो भी एकदम अच्छे से इसमें फील हो गया है। और ये देखिए सबको मैंने कट कर दिया है। तो ये हमारा नाश्ता बन के रेडी है फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी बनता है। तो आप इसे मीठी चटनी, खजूर और इमली की चटनी या फिर ग्रीन चटनी या फिर आप सॉस के साथ भी इन्हें खा सकते हैं। बहुत टेस्टी ये नाश्ता बनता है। तो बच्चे तो देखेंगे तो इसके दीवाने हो जाएंगे, बच्चे क्या बड़ों का भी अच्छे से पेट भर जाएगा। तो मैं इसे सॉस और ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you and bye.